गाइस के आप जानते हैं जब भी ट्रेन प्लाटफर्म में आती है तो हॉन जरूर उमारती है लेकिन क्या आप जानते हैं इंडियन रेलवे में किस हॉन का क्या मतलब है आए जान लेते हैं एक छोटी होन का मतलब है ट्रेन याड में आ गई है और अगली आत्रा के लिए उसका सफाई का टाइम भी हो गया है दो सौट हन का मतलब है ट्रेन अभी चलने के लिए पूरी तरह से तयार है तीन सौट हॉन का मतलब है लोको पाइलेट का इंजन से कंट्रोल खतम हो गया है चार छोटे हॉन का मतलब है ट्रेन में कोई टेकनिकल इसू आ गई है लगातार लंबे हॉन का मतलब है ट्रेन प्लाटफरम पर नहीं रुखेगी दो चोटे और एक लंबे हॉर्ण का मतलब है किसी रे ट्रेन की चेन खिची है दो लंबे और एक छोटे हॉर्ण का मतलब है ट्रेन अभी ट्रैक चेंज करने वाली है दो बार रूप कर हॉर्ण बजाने का मतलब है ट्रेन रेलवे क्रोशन के नस्दिक आने वाली है और छे बार छोटे हॉन का मतलब है कि आगे खत्रा है तो गाइस क्या आपको भारतिय रेल्वे के हॉन के बारे पहले से पताता है कमेंट करके जरू होता है और वीडियो अच्छी लेके तो प्लीज लाइक से और सब्सक्राइब जरू करें